Hello guys, this is me Ankur Upadhyay. Welcome to our channel Stock Market Analysis. Guys बात करने वाला हूँ रेल विकास निगम लिमिटेड यानी RVL शेयर के बारे में। शेयर में आज के दिन 10% का लोअर सर्किट लगता हुआ दिखा और स्टॉक में ऊपर से जो सर्किट लगा स्टार्टिंग के 15 मिनट के अंदर अंदर ही लग गया और पूरे दिन सर्किट पे ही रहा है स्टॉक। गाइस इस स्टॉक में हम सभी ने बहुत बढ़िया तेजी भी देखी थी। IRFC, RVNL, IRCON, RITES कहीं ना कहीं सभी बहुत शानदार भागे और सारे के सारे स्टॉक्स कहीं ना कहीं आज बिल्कुल बैकफुट पे आ गए। ऐसे में RVNL में 10% का लोअर सर्किट लगने के पीछे का क्या है कारण, जिसके पास पोजीशन है शायद आज वो निकल भी नहीं पाया होगा। क्यों? क्योंकि सर्किट पे था लोअर, तो शायद क्वांटिटी सेल ही नहीं हुई होगी क्योंकि सामने कोई बायर ही नहीं होगा। क्या गाइज आगे भी सर्किट लगने की उम्मीद है, इस सब के बारे में बात करेंगे और मैं आपको एक ब्लॉक डील आज के दिन होती हुई दिखी है उसके बारे में भी बताऊंगा। स्टॉक में वॉल्यूम्स भी अच्छे खासे आते हुए दिखे हैं, 37 मिलियन के वॉल्यूम्स ट्रेड होते हुए दिखे हैं आज के सेशन में, 8.5 मिलियन के एवरेज वॉल्यूम है। तो देख सकते हैं आप more than 3 times 4 times volumes trade होते हुए दिखे हैं आज के सेशन में। गाइस ऐसे में मैंने वीडियो बनाई थी स्टॉक पे सैटरडे के सैटरडे को, जहां पे मैंने आप सभी को IRFC और RVN में, RVNL में से IRFC के साथ बने रहने की सलाह दी थी, लेकिन फ्रेश बाइंग आपसे वहां भी मना करी थी और RVNL में प्रॉफिट बुकिंग की सलाह दी थी क्योंकि मुझे कहीं ना कहीं एक फॉल दिखता था, बट प्रॉफिट बुकिंग का किसी को शायद मौका ही नहीं मिला, स्टॉक लोअर सर्किट पे रहा है। आगे की क्या होनी चाहिए आपकी रणनीति? देखिए गाइस सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा, अगर एक हफ्ते का चार्ट खोलोगे तो स्टॉक अराउंड 32 के लेवल से 45 तक चला गया था, 43 तक, और स्टॉक आज 38 पे आ गया है। अब क्या करना चाहिए इसके बारे में बात करेंगे, तो वीडियो को बढ़ाते हैं आगे। उससे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपके पास है कोई भी स्टॉक जिससे रिलेटेड आप मुझसे बात करना चाहते हैं या मेरे साथ जुड़ना चाहते हैं आप स्टॉक पे, तो मेरी इंस्टाग्राम आईडी पंडित ब्रदर्स पे आगे आप मुझसे बात कर सकते हैं। गाइस सबसे पहले मैं स्टॉक के बारे में बताऊं आपको, उससे पहले मैं इसकी ब्लॉक डील के बारे में बता दूं। अब ब्लॉक डील का जो टाइमिंग है वो देखेंगे आपकी, जब सर्किट पे था स्टॉक तब उस टाइम की ब्लॉक डील की न्यूज़ है। गाइस ब्लॉक डील के बारे में बता दूं तो ब्लॉक डील स्टॉक के बारे में RVNL बारह बज के पैंतालीस मिनट लोअर सर्किट पे था स्टॉक, 17.36 करोड़ की NSE block trade है ये। और ये क्वांटिटी बताऊं मैं आपको तो four lakh forty four thousand sorry forty four lakh forty six thousand thirty nine share, forty four चवालीस लाख शेयर की, साढ़े चवालीस लाख शेयर की ब्लॉक डील थी ये, और साढ़े सत्रह करोड़ में इसका प्राइस था जो कि ये ट्रेड इनिशिएट हुआ है। देखिए ब्लॉक डील से ऐसा कुछ मैटर नहीं होता कि यार बिकवाली आई है या खरीदारी, एक ने बेचा है एक ने खरीदा है तो ब्लॉक डील शो हो गई है एक NSE पे। तो सिंपल, इसको ज्यादा कुछ महत्व देने की जरूरत नहीं है, जो कि कोई बेच रहा है कोई खरीद रहा है। अभी कोई खरीदने वाला ही नहीं था तो कोई शायद कोई बेच नहीं पाया क्योंकि लोअर सर्किट पे था स्टॉक। अभी स्टॉक के बारे में बात करें तो 8 के पीई पे स्टॉक है, 80 बिलियन का स्टॉक का मार्केट कैप है, यानी 8000 करोड़ के करीब की मार्केट कंपनी RVNL रेल की कंपनी है। और रेलवे के शेयरों में हम सभी ने देखा सबसे पहले IRCTC भागा, सबसे पहले करेक्शन भी उसी में आया, उसके बाद IRFC, इरकॉन, राइट्स और RVNL ये भागे और अब इनमें भी कहीं ना कहीं एक करेक्शन है। बट देखिए आज तो शायद कोई बेच नहीं पाया होगा और 35, 25, 37 यही कई लेवल होंगे जो बाइंग के होंगे। तो कहने वाली बात है कि आप अपना प्रॉफिट एक तरीके से छोड़ चुके हैं सारा। लेकिन अब क्या, अब मेरे हिसाब से होल्ड करना चाहिए आपको स्टॉक। स्टॉक देखिए काफी शानदार है लॉन्ग टर्म के हिसाब से तो, बट शॉर्ट टर्म में कहीं ना कहीं आपको डिप आ रही है। तो ये अभी या तो आप 35 तक का लेवल होगा जो वॉच करने वाला होगा, 35 के नीचे निकलेगा तो स्टॉक वीक हो जाएगा। बट मुझे नहीं लगता कि स्टॉक में आप अगर लॉन्ग टर्म के नज़रिए से देखते हैं तो कोई दिक्कत वाली बात है, ये ऊपर नीचे चलता ही रहेगा। और मार्केट भी आपसे देख रहे हैं कि स्मॉल कैप और मिड कैप जिस कदर पिटाई पड़ रही है इन पे, मतलब जिस कदर ये भागे थे उसी हिसाब से इन पे पिटाई पड़ रही है, दस दस पंद्रह पंद्रह परसेंट परसेंटेज में पिटाई हो रही है, चाहे वो बड़ा स्टॉक हो या छोटा स्टॉक हो। और इनफैक्ट आजकल तो लार्ज कैप भी एकदम मिड कैप और स्मॉल कैप की तरह रिएक्ट कर रहे हैं रिजल्ट्स के बाद। आप सभी ने देखा एशियन पेंट जैसा दिग्गज शेयर 7-8% निकल गया अपने हाई से और काफी नीचे तक चला गया था। बहुत वॉलेटाइल हो गई है मार्केट। इंडिया विक्स आप सभी देख रहे हो 8-8% तेजी के साथ बढ़कर बंद हो रही है, 8-8% के, तो वॉलेटाइल हो गई है मार्केट। और RVNL की बात करूं तो स्टॉक 10% के सर्किट के साथ क्लोज होता हुआ दिखा। कल भी इसमें नेगेटिव रिएक्शन देखने को मिल सकता है, बट ऐसे में पैनिक होने की जरूरत नहीं है। अभी आप पोजीशन में फंस गए हो, देखो एग्जिट की सलाह नहीं दे सकता क्योंकि शायद आप नहीं ले पाओगे लोअर सर्किट के कारण, तो बने रहने की ही सलाह होगी और पैनिक ना करने की सलाह होगी। स्टॉक आपको दोबारा से 40 के लेवल्स अराउंड अराउंड दिखाता हुआ दिखेगा। एंड सेम IRFC में आपकी पोजीशन है तो वो आपकी पोजीशन है तो बने रहिए और फ्रेश एंट्री उसमें बनाने की तभी आप सभी के साथ रणनीति होनी चाहिए आपकी, जब छब्बीस रुपए के ऊपर क्लोजिंग देता हुआ देखे स्टॉक। तो ये है मेरी वीडियो RVNL share पे और होप आप सभी को समझ में आई होगी वीडियो। अगर आप फ्रेश एंट्री बनाना चाहते हैं तो डिप का वेट करें, 35 के अराउंड आता है तो आप बाय करने की सोच सकते हैं कहीं ना कहीं स्टॉक को। ओवरऑल स्टॉक काफ़ी बढ़िया है, नो डाउट। तो ये मेरी वीडियो RVNL share पे, आप सभी को समझ और पसंद दोनों आई होगी। तो thank you so much for watching this video, have a good.